प्रदेश की राजनीति में इन दिनों विपक्षी दल कांग्रेस में नए अध्यक्ष की जल्द ताजपोशी को लेकर राजनीतिक माहौल गरमाया है। पड़ोसी प्रदेश पंजाब और उत्तराखंड में मिली हार के बाद कहा जा रहा है कि कांग्रेस संगठन में बड़ा बदलाव आला कमान करेगा। अगर ऐसा होता है तो मौजूदा कुलदीप राठौर का हटना लगभग तय माना जा रहा है। पार्टी प्रभारी राजीव शुक्ला व सह प्रभारी लगातार पार्टी नेताओं से मंथन कर भावी रणनीति तय करने में जुटे हैं। करीब पाँच माह बाद प्रदेश में चुनाव होने जा रहे हैं, लेकिन प्रदेश कांग्रेस चुनावी साल में कई गुटों में बंटी है और चुनावी मैदान में आम आदमी पार्टी दस्तक दे चुकी है, जिससे कांग्रेस आला कमान खासा चिंतित है। प्रदेश में नए अध्यक्ष को लेकर चल रही लॉबिंग के बीच इस पद को हासिल करने के दावेदारों की फहरिस्त भी लंबी होती जा रही है। यही वजह है कि इन दिनों शिमला से लेकर दिल्ली तक बैठकों का दौर जारी है। हिमाचल कांग्रेस अध्यक्ष कुलदीप राठौर, विपक्ष के नेता मुकेश अग्निहोत्री और अन्य सहित हिमाचल कांग्रेस के कुल 21 नेताओं की पिछले दिनों दिल्ली में पार्टी अध्यक्षा सोनिया गांधी के साथ बैठक हो चुकी है, जिसमें प्रदेश के नेताओं ने राज्य पार्टी संगठन में बदलाव का अनुरोध करने के अलावा विभिन्न चुनाव समितियों के गठन पर जल्द फैसला लेने की मांग की है। वहीं आपको बता दें कि भाजपा को मंडी संसदीय सीट के उपचुनाव में चारों खाने चित करने वाली सांसद प्रतिभा सिंह हिमाचल प्रदेश कांग्रेस की नई अध्यक्षा हो सकती हैं। वीरभद्र कार्ड भुनाकर विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस नई मोर्चाबंदी की तैयारियों में जुट गई है। पूर्व प्रदेश अध्यक्ष सुखविंदर सिंह सुक्खू को चुनाव प्रचार कमेटी का अध्यक्ष बनाकर संतुलन साधने का प्रयास किया जा रहा है। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर के प्लान पर कांग्रेस हाईकमान ने काम शुरू कर दिया है। एक दो दिन के भीतर इस बाबत लिखित निर्देश जारी होने के आसार हैं। हिमाचल में आम आदमी पार्टी की सक्रियता बढ़ने के बाद कांग्रेस खेमे में हलचल मच गई है। तीन विधानसभा क्षेत्रों सहित मंडी संसदीय सीट पर जीत दर्ज करने के बावजूद प्रदेश कांग्रेस में छिड़ा द्वंद थमने का नाम नहीं ले रहा है। ऐसे में पार्टी के बड़े खेमे ने हिमाचल कांग्रेस की राजनीति में लंबे समय पर एक छत्र राज करने वाले पूर्व मुख्यमंत्री दिवंगत वीरभद्र सिंह की पत्नी प्रतिभा सिंह को पार्टी की कमान थमाने की हाईकमान के पास जोरदार पैरवी की है। बीते दिनों कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्षा सोनिया गांधी ने हिमाचल प्रदेश कांग्रेस को लेकर छह सदस्यीय कमेटी भी गठित की है। दिल्ली में कोर कमेटी सदस्यों की एक अनौपचारिक बैठक भी हो चुकी है। बैठक में छह बार मुख्यमंत्री रहे दिवंगत वीरभद्र सिंह का हिमाचल में प्रभाव अभी भी कायम होने पर सभी ने अपनी सहमति जताई है। ऐसे में प्रदेश में कांग्रेस पार्टी को एकजुट करने के लिए वीरभद्र फैक्टर को अमोघ अस्त्र माना जा रहा है।
पार्टी सूत्रों का कहना है कि प्रदेश कांग्रेस के अधिकांश नेता प्रतिभा सिंह के अध्यक्ष बनने पर मुखर नहीं होंगे। सुखविंदर सिंह सुक्खू को चुनाव प्रचार कमेटी की कमान सौंपकर दूसरे धड़े को भी शांत रखने का प्रयास है। सुक्खू ने लंबे समय बाद बीते शुक्रवार को प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय राजीव भवन पहुंचकर पत्रकार वार्ता को संबोधित किया। अधिकांश समय पार्टी के नेतृत्व बदलाव को लेकर मुखर रहने वाले सुखविंदर सिंह सुक्खू की बॉडी लैंग्वेज में भी अब बदलाव दिख रहा है। फ़िलहाल कल तक प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष को लेकर स्थिति स्पष्ट होने के आसार हैं।